मध्यप्रदेश में शिवराज सिंग चोहान के नित्रित्व में भारतिय जन्ता पाटी की सत्ता में वापसी की इबारत जियोती राधित्ते सिंध्या ने लिखी सिंध्या के 22 समर्थक विधायकों ने इस्तीफा दिया भारतिय जन्ता पाटी में शामिल हुए जिसके बाद 15 महीने पुरानी कमलनाथ सरकार को सप्ता छोड़नी पड़ी शिवराज सिंग चोहान के सिर एक बार फिर से ताज सच गया अब एक महीने बाद शिवराज सिंग चोहान के मंत्री मंदल का गठन किया गया तो जियोती राधित्ते सिंध्या की बुआ वभारती जन्ता पाटी की नेता या शोद्रा राजे सिंध्या को कैबिनेट में जगा नहीं मिली आपको बता दे शिवराज सिंग चोहान के मंत्री मंदल में पाँच मंत्रियों को राज़ेपाल लाल जी तंगदन ने दोपहर में राजभवन में शपत दिलाई शपत लेने वाले नेताओं की फहरिस्त में डॉक्टर नरुत्तम मिश्रा, कमल पटेल और मीना सिंग के नाम शामिल हैं इसके अलावा पूर्व केंद्रिय मंत्री जियोती रादित्य सिंधिया के समर्थकों में तुलसी राम सिलावट गोविन सिंग राजपूत को भी क्याविनिक में जगा मिली है बीजेपी नेता यशोद्रा राजे सिंधिया बीती शिवराज सरकार में मंत्री रही है शिफपूरी विधानसभा सीट से चौत्थी बार विधायक चुनी गई है साल 2013 में शिवराज सरकार में वानिज्य, उद्योक और रोजगार मंत्री की जिमेदारी संभाल चुकी है इससे पहले दो बार सांसत रह चुकी है ऐसे में माना जा रहा था कि शिवराज सरकार में उन्हें जरूर कैबिनेक में जगा मिलेगी वहीं जियोती राधित्य सिंधिया के कॉंग्रेस छोड़ कर बीजेपी में शामिल होने पर यशोद्रा राजे सिंधिया काफी खुश थी उन्होंने कहा था राजमाता के रक्त ने रास्ट्रोहित में फैसला लिया साथ चलेंगे नया देश करेंगे अब मिट कया हर फासला जियोती राधित्य सिंधिया द्वारा कॉंग्रेस छोड़ने के साहसिक कदम का आत्मिय स्वागत करती हूँ अब इन सब के बीच में यशोद्रा राजे सिंधिया को फिलहाल कैबिनेट में जगा नहीं दी गई बताया जरूर जा रहा है कि मंत्री मंदल का जब भी विस्तार होगा उन्हें जगा जरूर दी जाएगी SPN 9 News से मेघा की रिपोर्ट